Moral Vision Kids. ये तो Abdul Bari है, ये तो अच्छा बच्चा है, ये दुआएं सीखता है, अच्छी बातें बताता है। आओ सीखे Abdul Bari के संग।
ओ Naved, अच्छा हुआ तुम दिख गए। मैं जरा जल्दी में हूँ बेटा, तुम ये सामान अपनी अम्मी तक पहुँचा दो।
क्या सीख रहे हो तुम Naved? तुम Dusro ki madat करने में दिलचस्पी नहीं लेते?
सरफराज के घर जा रहे हैं ना हम?
सरफराज के घर?
हमें अपने इर्द गिर्द लोगों की सभी के हालात का अंदाज़ा लेते रहना चाहिए। एक मिनट रुको Naved, उन्हें शायद मदद चाहिए। और ये हो गया, तो फिर तुम क्यों नहीं करते Dusro ki madat? लाए दादी, इसे मुझे दे दीजिए, मैं ले चलता हूँ, आप काफी थक गए।
अरे नहीं, बहुत शुक्रिया, तुम जाओ बेटा, मैं ले जाऊंगी इसे।
लाए ना दादी, मैं इसी रास्ते से जा रहा हूँ और मैं जानता हूँ आप अगले चौराहे पर ही रहते हैं, मैं वहाँ तक ले चलता हूँ। लाइए दादी।
अच्छा लो बेटा, ये पकड़ो, मैं वाकई में बहुत थक गई हूँ और कमर भी बहुत दर्द हो रही है।
लाइए दादी। ये लो Naved, तुम एक बैग पकड़ लो। हाँ तो हम बात कर रहे थे मदद। एक मर्तबा अम्मी ने एक छोटा सा वाकया किताब में पढ़े थे। दो दोस्त रहते हैं, खुशी के वक्त में दोस्त थोड़ी है। और इसीलिए मैं भी सरफराज के कहने से पहले ही अम्मी अब्बा से इजाज़त लेकर मदद के लिए जा रहा हूँ।
लाओ bachchon, बैग मुझे दे दो, मेरा मकान आ चुका।
जी दादी, ये लीजिए।
अल्लाह तुम दोनों को अच्छा बदला दे। माशाअल्लाह, बड़े प्यारे बच्चे हो तुम लोग।
ठीक है दादी। तो क्या Naved तुम भी चलोगे मेरे साथ सरफराज के प्रोजेक्ट को करने? दो मिनट रुको Naved, शायद इन्हें भी कोई मदद चाहिए। चलो Naved, हम चलेंगे।
क्या हुआ Abdul Bari, तुम इनकी मदद के लिए नहीं गए?
नहीं, दरअसल उस शख्स को हम जानते नहीं और वो मुझे ठीक नहीं लग रहा था। और देखो, ये जगह बिल्कुल सूना है, लोग भी नहीं है। ऐसे में हमें अनजान लोगों की मदद के लिए फ़ौरन नहीं जाना चाहिए और मदद करना भी हो तो किसी अपने से बड़ों की मदद लेना चाहिए।
हाँ, मुझे भी वो आदमी कुछ अलग अलग सा लग रहा था। बहरहाल तुम जाओ, मैं तो नहीं आ पाऊंगा, मुझे अपना प्रोजेक्ट भी करना है।
कोई बात नहीं, हम फिर मिलेंगे। अस्सलाम वालेकुम Naved.
वालेकुम अस्सलाम। आ, आ, मुझे जोर से लग गया, बहुत दर्द हो रहा है।
क्या हुआ Naved?
मैं अम्मी से बताता हूँ। आ, लग गई।
हाँ, अल्लाह तुम पर आसानी करे Naved.
अरे सरफराज, तुम? अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम।
लेकिन तुम्हारी कोनी में तो चोट लगा हुआ था ना?
हाँ लेकिन अब आराम है, अल्हम्दुलिल्लाह। इसीलिए मैं खेलने के लिए आ रहा था। तुम कहाँ जा रहे हो?
मैं तुम्हारे घर आ रहा था, तुम्हारे हाथ में दर्द था, तो अब्बा से इजाज़त लेकर तुम्हारे प्रोजेक्ट को बनाने आ रहा था।
तुम मेरी मदद के लिए आ रहे थे Abdul Bari, वो भी मेरे बगैर कहे। तुम कितने अच्छे दोस्त हो जो अपने दोस्तों की फिक्र करते हो।
ठीक है, अस्तगफिरुल्लाह। तुम्हें पता है सरफराज, मुझे तारीफ सुनना पसंद नहीं।
आओ हम Naved को भी साथ ले लेते हैं, कुछ देर खेलेंगे।
हाँ चलो, जाना तो होगा ही। पता नहीं Naved किस हाल में है, उसे भी अभी अभी उंगली में चोट लग गई है।
आ, अम्मी अब मैं अपना प्रोजेक्ट कैसे बनाऊंगा? मेरी उंगली में बल्कि पूरे हाथ में दर्द हो रहा है। आ, आ, आ,
हम तुम्हारी मदद करेंगे Naved.
Abdul Bari, सरफराज।
हाँ Naved, मैं भी तुम्हारी मदद करूँगा।
ए, मैं कितना बुरा हूँ। मैं अपने दोस्त की तकलीफ में मदद के लिए जाने से इनकार कर रहा था और ये मेरा दोस्त मेरी मदद के लिए हाजिर है। आ,
कोई बात नहीं Naved, हम सिर्फ खेल और खुशी के वक्त में दोस्त थोड़ी है, बल्कि रंज और तकलीफ के वक्त भी दोस्त है। सो तुम्हें इस तकलीफ के वक्त कैसे अकेला छोड़ दे।
बहुत शुक्रिया Abdul Bari, सरफराज, जज़ाकल्लाह खैर। लेकिन तुम लोग मेरी मदद के लिए खेल छोड़कर आ गए।
देखो Naved, जो इंसान दूसरे लोगों पर रहम करते हैं तो अल्लाह उन पर रहम करते हैं। जो Dusro ki madat करते हैं अल्लाह उनके लिए भी मदद भेजता है।
हाँ, लेकिन मैंने तो किसी की मदद नहीं किया।
तुमने रास्ते में आते हुए लोगों की मदद के लिए आगे आए तो अल्लाह ने तुम्हारी मदद के लिए हमें भेज दिए।
हाँ, सच में Abdul Bari, उनकी मदद करके मुझे अच्छा लगा। आइंदा मैं भी लोगों की, अपने दोस्तों की मदद के लिए तैयार रहूंगा।
हाँ, लेकिन याद रहे, सिर्फ अच्छे काम में मदद करना है, किसी के झूठ और बुरे काम में नहीं। और किसी भी अनजान लोगों की मदद करने से पहले हमें देख लेना चाहिए कि क्या वो इंसान वाकई में मदद मांग रहा है या वो कोई गलत इंसान भी हो सकता है।
हाँ, अब्बा भी कहते हैं कि कोई अनजान आदमी आंटी भी हो और वो हमें कुछ खाने को दे, जैसे कि चॉकलेट बिस्किट वगैरह दे, और अपने पास बुलाए तो नहीं जाना चाहिए।
हाँ, ऐसा ही करूँगा।
लाओ अब जल्दी से अपने प्रोजेक्ट के सामान निकालो, हम जल्दी बना देंगे।
अच्छी बातें बताता है। ये तो Abdul Bari है, ये तो अच्छा बच्चा है, ये दुआएं सीखता है, अच्छी बातें बताता है।